Hello and welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे BUKHATIR T10 LEAGUE की, जो कि मैच होगा यहाँ से brother gas versus mats और लेफ्ट्स के बीच में। तो चलिए दोनों ही टीम के प्लेयर पर एक बार नजर कर लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे स्मॉल लीग में लेके जा सकते हैं, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ग्रैंड लीग में पिक कर सकते हैं, प्लस कौन सा प्लेयर हमारे लिए कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहेगा, उसके बारे में बात कर लेंगे। पिच रिपोर्ट देख लेते हैं एक बार, लास्ट में हमारी फैंटासी टीम देख लेते हैं एक बार कि कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे अवॉइड करके जा सकते हैं। सारी डिटेल्स इसी वीडियो में कवर कर लेंगे। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो बात करें इस मैच की, इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले आपको यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, क्योंकि ये टूर्नामेंट तो पूरी कवर की जाएंगी। इसके साथ साथ आपको यहाँ से पौंडुचेरी टी टेन जो कि कल टी ट्वेंटी कल से रेगुलरली शुरू हो जाएगा, तो उसके मैचेस के वीडियो मिल जाएंगे। इसके साथ साथ आपको यहाँ से ई सी एस टी टेन जो कल से नई टूर्नामेंट शुरू हो रही है रोम, तो उसके मैचेस के भी वीडियो मिल जाएंगे। और यहाँ से एम सी ए भी बहुत जल्द शुरू होने वाला है, तो उसके मैचेस के भी वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिल जाएंगे। तो यूट्यूब चैनल को सबसे पहले आपको सब्सक्राइब कर लेना है, साथ ही में यहाँ से telegram channel से जुड़ जाएगा, क्योंकि फाइनल अपडेट और टीम वगैरह आपको telegram channel पे मिल जाएगी। तो टेलीग्राम से जुड़ने के लिए मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऑलरेडी लिंक अटैच किया हुआ है। इनकेस अगर लिंक वर्क ना करे तो टेलीग्राम में जाके आप सर्च भी कर सकते हो FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आप सर्च कर सकते हो at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। सिंपली आपको उसे ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि फाइनल अपडेट और टीम वगैरह आपको वहीं पर मिल जाएगी। तो बात करें इस मैच की, तो ये मैच रात को नौ बजकर तीस मिनट पर Sharjah cricket stadium, Sharjah United Arab Emirates में खेला जाएगा। पिच रिपोर्ट यहाँ से बैटिंग फ्रेंडली पिच है, शॉर्ट बाउंड्रीज है और उसका पूरा फायदा यहाँ से बैट्समैन को मिलेगा। बहुत अच्छे रन बनते हैं। हालांकि शुरुआत के अंदर यहाँ से पेसर्स को भी हेल्प मिलती है, तो कभी-कभी शुरुआत के अंदर विकेट जल्दी गिरती है, लेकिन इसके बावजूद यहाँ से एक सौ दस के प्लस आपको एवरेज स्कोर बनता हुआ नजर आ सकता है। चेजिंग रिकॉर्ड की बात करूँ तो यहाँ से बीस मैचेस में अंदर यहाँ से नौ बार पहले बैटिंग करने वाली टीम ने जीती, दस बार ऐसे चेजिंग करने वाली टीम ने जीती, एक बार एक मैच यहाँ से टाई रही है। तो यहाँ से चेजिंग की बात करूँ तो यहाँ से आ, लास्ट दोनों ही मैच यानी कि पिछली दोनों ही मैच यहाँ से कल की आ, चेजिंग करने वाली टीम ने जीती। तो जो भी टीम टॉस जीतेगी I think अभी के लिए तो यहाँ से टॉस जीत के पहले फील्डिंग करना पसंद कर सकती है। तो सबसे पहले बात करते हैं ऐसे टीम ब्रदर गैस की, तो वन ऑफ बेस्ट टीम इस टूर्नामेंट की। और मैंने तीन नाम इससे पहले की भी एक वीडियो में बताए थे, तो एक ब्रदर गैस है, यहाँ से फ्यूचर मैट्रेस और यहाँ से आईजीएम। ये तीनों ही टीम का मुकाबला आपस में होगा तो ही एक दूसरे को हरा सकते हैं, बाकी तो चांस बहुत ही कम है। जैसे ब्रदर गैस भी एक मैच हारी, वो हारी यहाँ से आईजीएम के सामने। बात करें ओपनिंग की तो जीजू जनार्दन ने लास्ट मैच के अंदर ओपनिंग किया उस्मान खान के साथ, और मैंने इसके पहले वाले और पिछले पिछले दोनों ही वीडियो के अंदर बताया हुआ था कि ये भाई साहब रेगुलर टी टेन में रेगुलर बेसिस पर ऐसे ओपनिंग करते हैं, और लास्ट मैच के अंदर ओपनिंग भी किया और यहाँ तक भी मैंने बताया था कि भाई ओपनिंग करेंगे तो ऐसे तहलका मचा सकते हो। ऐसा ही हुआ लास्ट मैच के अंदर सेवेंटी फोर रन की पारी के लिए। अगर आगे भी आप आपको कंटिन्यूसली ऐसे ओपनिंग करता हुआ नजर आया तो आगे भी आपको अच्छा स्कोर करता हुआ नजर आ सकता है, लेकिन यहाँ से सामने इनको एक ही बॉलर से बच के रहना पड़ेगा, वो हम थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। बाकी Usman Khan very important pick रहेंगे एज अ प्लेयर के साथ कैप्टन वाइस कैप्टनशिप के लिए एक अच्छी चॉइस है। यहाँ से जीजू जनार्दन भी अभी के लिए आप लोग इनको कैप्टन वाइस कैप्टन के तौर पर ट्राई कर सकते हो। लक्ष्मण मांजरेकर ने अभी तक पिछली तीनों ही मैच के अंदर जबरदस्त परफॉर्मेंस दिया। पहली मैच के अंदर थर्टी सेवन रन किया, हालांकि पिछली दोनों मैच के अंदर रन तो नहीं किए, लेकिन बॉलिंग से हर एक मैच के अंदर विकेट निकाल रहे हैं पिछले दोनों मैच के अंदर। तो एज ए प्लेयर ऐसे लक्ष्मण मांजरेकर भी एक अच्छी पिक बनते हैं। मोहम्मद अफजल थोड़े से नीचे खेलते हैं और लास्ट मैच के अंदर उनतीस रन के पारी खेले। वैसे फील्डर काफ़ी अच्छे हैं और यहाँ से आपको पॉइंट्स दे सकते हैं। देखो फील्डिंग की बात करो तो ये लॉन्ग ऑन की दिशा में खास तौर से खड़े रहते हैं और वहाँ पर आपको कैचिंग से भी अच्छे पॉइंट्स दे सकते हैं, लेकिन उसकी उम्मीद तो बहुत कम करेंगे। लेकिन एज अ प्लेयर आप लोग यहाँ से थोड़ा सा रिस्की खेलो तो इनको लेके जा सकते हो। बाकी उमर फारूक आपकी टीम के अंदर डेफिनेटली रहना चाहिए। कैप्टन वाइस कैप्टन तो नहीं, लेकिन टीम की कैप्टनशिप करवा रहे हैं। बाकी ओवरऑल बात करो तो पिछले तीनों मैच के अंदर यहाँ से एक मैच के अंदर विकेट नहीं मिली, दो मैच के अंदर विकेट लेते हुए आ रहे हैं, तो इनके ऊपर भरोसा कर सकते इवन हमारी टीम के अंदर ही होना चाहिए। जीशान आबिद ने पहले मैच के अंदर ओपनिंग किया था, इसके बाद पिछले दोनों मैच के अंदर बैटिंग नहीं आई, तो इनको लेने का कोई मतलब बनता नहीं। हालांकि कभी भी ऊपर से प्रमोट हो सकते हैं, लेकिन अभी के लिए इनको लेके जाना बहुत ही रिस्की रहेगा। फराज ने लास्ट मैच के अंदर ओपनिंग सॉरी एक ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए एक विकेट निकाले, तो इनको तो अभी देखो ओके ओके पिक रहेंगे, थोड़ा सा रिस्की खेलो तभी लेके जा सकते हो, क्योंकि पहले मैच के अंदर उन्नीस रन किए थे, इसके बाद दूसरी मैच के अंदर उनको परफॉर्मेंस करने का मौका ही नहीं मिला और लास्ट मैच के अंदर अचानक से एक ओवर्स की गेंदबाजी करते एक विकेट निकाले। आगे भी आपको एक आधी ओवर्स करते हुए नजर आ सकते हैं, तो इनको डिफरेंशियल में ट्राई करोगे। बाकी अयान खान को जरूर ट्राई करिएगा। वैसे प्लेयर्स काफ़ी अच्छा है, ऐसे बैटिंग से तो काफ़ी नीचे रहा, तो बैटिंग से कोई उम्मीद नहीं करेंगे। हालांकि देखो यहाँ से बात करूँ तो यहाँ से पाँचवें नंबर वाले प्लेयर्स तक ही बैटिंग आई थी, तो छठे नंबर पर कौन आएगा वो अभी तक डिसाइड नहीं नहीं हुआ, लेकिन हो सकता है अयान खान भी आ सकते हैं, क्योंकि काफ़ी अच्छी बैटिंग करवा लेते हैं, इवन बॉलिंग तो हर एक मैच के अंदर पूरी करवा ही सकते हैं। तो एज अ प्लेयर ऐसे अयान खान एक अच्छी पिक है। हालांकि लास्ट मैच के अंदर इतना कोई खास परफॉर्मेंस रहा नहीं, लेकिन इनके ऊपर आप भरोसा कर सकते हो। यहाँ से तनवीर जावेद भी एक दावेदार है छठे नंबर के, वैसे ज़्यादातर ये छठे नंबर पर ही बैटिंग करते हैं, तो छठे नंबर पर ये भी आ सकते हैं बैटिंग के लिए। तो अभी के लिए इनको लेके जाना स्मॉल लीग के अंदर लेके जाना काफ़ी रिस्की रहेगा, तो स्मॉल लीग के लिए मैं प्रीफर नहीं करता। बाकी मोहम्मद अजहर वो आपकी टीम के अंदर डेफिनेटली रहना चाहिए। देखो तीनों ही मैच के अंदर परफॉर्मेंस इतना कुछ खास नहीं रहा, लेकिन ये भाई साहब काफ़ी अनुभवी प्लेयर्स है। पहले ये ब्रदर गेस्ट की कैप्टनशिप करवाते थे, लेकिन अभी कैप्टनशिप तो नहीं करवाते, लेकिन आपको बता दूं कि प्लेयर्स काफ़ी बढ़िया है, यहाँ से हर एक मैच के अंदर विकेट निकालता हुआ नजर आ सकता है, तो इनको जरूर लेके जाएगा। और वसीम अकरम पिछले दोनों मैच के अंदर विकेट निकाल रहे हैं, तो इनको भी आप ट्राई कर सकते हो। वैसे सात मैच के अंदर बारह विकेट निकाले हुए, तो इनको अपना भरोसा कर सकते हो। स्टार्टिंग ओवर्स में ऐसे वसीम अकरम के साथ जीजू जनार्दन, और डेथ ओवर्स की बात करूँ तो उमर फारूक के साथ ऐसे अयान खान डेथ ओवर्स में गेंदबाजी करेंगे। हालांकि ऐसे जीजू जनार्दन भी आ सकते हैं, या से डेथ ओवर्स की बात करूँ तो यहाँ से मोहम्मद अजहर भी आ सकते हैं, तो कुछ हो सकता है चेंजेस, लेकिन अभी के लिए लास्ट मैच में इन्होंने बॉलिंग किया था। बाकी बेंच की बात करूँ तो बेंच से अगर कोई भी खेलता है तो इनके स्टैट्स मैं आपको टेलीग्राम में पहुंचा देता हूं, ताकि आपको आसानी रहेगी वहां पर चेंजेस वगैरह करने के। तो जल्दी से जाके आपको telegram channel को ज्वाइन कर लेना। अभी के लिए हम बात करेंगे यहाँ से टीम एमएलजी की, तो तीन मैच खेली जहाँ से दो जीत के आ रही है, एक मैच हार के आ रही है। ओपनिंग की बात करूँ तो यहाँ से सैयद मकसूद और उनके साथ लास्ट मैच के अंदर शान अकरम ने ओपनिंग के, इससे पहले दोनों मैच के अंदर उनकी बैटिंग नहीं आई थी, तो यहाँ से एज अ प्लेयर इनको आप ट्राई कर सकते हो अभी के लिए। देखो यहाँ से अभी भी फाइनल नहीं है कि ये भाई साहब ओपनिंग ही करेंगे शाहान अकरम, लेकिन लास्ट मैच में ओपनिंग भी किया, अच्छा स्कोर किया, तो एक बार फिर से टीम इनको मौका दे सकती है। बाकी सैयद मकसूद तो आपकी टीम के अंदर डेफिनेटली रहने चाहिए। इवन आज की मैच में तो ठीक है, लेकिन इससे पहले तीनों ही मैच के अंदर ज़्यादातर पब्लिक इनको कैप्टन वाइस कैप्टन करके आ रही थी, तो एक बार फिर से आप भी चाहो तो इनके ऊपर भरोसा कर सकते हो। हफीज़ कलीम रिसेंटली फॉर्म में अच्छे, लेकिन सत्ताईस और दस रन किए हुए, तो एज अ प्लेयर तो इनको लेके जाएंगे। हालांकि मैं तो इनको कैप्टन वाइस कैप्टनशिप की चॉइस दे सकता हूँ, लेकिन ऑलराउंडर ऑलराउंडर वाले परफॉर्मेंस वाले प्लेयर्स अच्छे हैं, तो इसके लिए कैप्टन वाइस कैप्टन तो नहीं करेंगे, लेकिन एज अ प्लेयर जरूर लेके जाएंगे। उजैर मान की बात करूँ भाई, लास्ट मैच के अंदर ये भाई काफ़ी ज़बरदस्त खेला था। अभी देखो लास्ट मैच इनकी टा, टाई गई थी, यानी कि एक सौ तेरह रन थे और सामने वाली टीम के इन्होंने भी एक सौ तेरह रन किए थे। हालांकि लास्ट में फिर सुपर ओवर में ये टीम जीत गई थी, लेकिन ये भाई साहब ने सिर्फ छः गेंदों के अंदर बाईस रन किए थे, काफ़ी लंबे छक्के मारे थे। तो ऐसे पिंच हिटर है, तो इनके ऊपर आप डिफरेंशियल में भरोसा कर सकते हो और काफ़ी बड़ा स्कोर भी हो सकता है इनके। देखो यहाँ से चले तो चांद तक वाले प्लेयर्स हैं, लेकिन काफ़ी लंबे छक्के मारते हैं, तो इनके ऊपर भरोसा कर सकते हो उजैर मान के ऊपर। बाकी सलमान शाहिद तो थोड़े से नीचे खेले तो इनको अभी के लिए सजेस्ट नहीं करता, क्योंकि अभी तक एक ही मैच खेले, तो इनको डिफरेंशियल में ट्राई करेगा। अब्दुल मलिक को ट्राई कर सकते हो, हर एक मैच के अंदर पूरी ओवर्स करवाया, हालांकि विकेट नहीं मिल रहा, लेकिन इनके ऊपर भरोसा कर सकते हो आप लोग। डिफरेंशियल में इनको जरूर ट्राई करेगा। सफ़ीर तरीक को लेने का कोई मतलब बनता नहीं। ऐसे सनी आजम ने पिछली दोनों मैच के अंदर विकेट निकाली, तो इनके ऊपर भरोसा कर सकते हो। मुदस्सर विकेट्स निकाल रहे हैं, तो इनके ऊपर भरोसा कर सकते हो। यहाँ से रिजवान आजम थोड़े से ओके ओके पिक रहेंगे, पहली मैच के अंदर ओवर्स ही नहीं की थी, दूसरे मैच के अंदर एक विकेट मिली थी और लास्ट मैच के अंदर एक बार फिर से विकेट नहीं मिली, तो ये थोड़े से ओके ओके पिक रहेंगे। लेकिन यहाँ से मोहम्मद हफीज़, जो कि हमारी पिछली पिछली मैच के हमारे कैप्टन रह चुके थे, जहाँ पर दो विकेट निकाली थी, तो इस मैच के लिए भी मैं इनको कैप्टन या वाइस कैप्टन करके जा सकता हूँ। ये आपकी चॉइस है, आ, लेकिन भरोसा रखिएगा, बहुत ही ज़बरदस्त फॉर्म में। और इनकी जो स्विंग होती है ना भाई, काफ़ी नीचे बॉल रहते हैं और नीचे से स्विंग भी होती है, तो यहाँ पर इसका फ़ायदा ये पूरा उठा उठा सकते हैं। और शुरुआत के अंदर ये भाई साहब विकेट्स निकाल सकते हैं। तो मैंने आपको पहले बताया था जीजू जनार्दन को किससे खतरा है, तो यहाँ से मोहम्मद हफीज़, यानी कि मोहम्मद हफीज़ या फिर यहाँ से हफीज़ रहमान, दोनों एक ही नाम है, तो कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है। तो यहाँ से इनको संभाल के खेलना पड़ेगा, अगर इनको खेल लेते हैं तो फिर वो पार पार सकते हैं अपनी नैया, लेकिन आप इनको कैप्टन या वाइस कैप्टनशिप के तौर पर ट्राई कर सकते हो। स्टार्टिंग ओवर्स में मोहम्मद हफीज़ और यहाँ से अब्दुल मलिक स्टार्ट करेंगे और डेथ ओवर्स में अब्दुल मलिक के साथ यहाँ से सनी आजम डेथ ओवर्स में गेंदबाजी के लिए आएंगे। बाकी बेंच की बात करूँ तो बेंच से अगर कोई भी खेलता है तो इनके स्टैट्स में आपको टेलीग्राम में पहुंचा दूंगा, तो जल्दी से जाके आपको telegram channel को ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि अपडेट वगैरह आपको वहीं पर मिल जाएगी। तो अभी के लिए देख लेते हैं हमारी फैंटासी टीम कौन सी रहेगी, कौन से प्लेयर को लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग कैसे अवॉइड करके जा सकते हैं। तो विकेट कीपिंग सेक्शन की बात करें तो अभी के लिए जिसान आबिद को लेके जा रहे हैं, काफ़ी नीचे खेलते हैं, लेकिन अभी के और कोई ऑप्शंस मिला नहीं। सलमान शाहिद भी काफ़ी नीचे खेलते हैं और ऐसे सफ़ीर तरीक भी थोड़े से ठीक ठाक नंबर पर खेलते हैं। तो आप चाहो तो ऐसे सलमान शाहिद को मौका दे सकते हो, क्योंकि ये भाई साहब बैटिंग के साथ साथ ओवर्स भी करवा सकते हैं। तो हम लोग इनके साथ जा रहे हैं। चलो सलमान शाहिद के साथ जाएंगे क्योंकि सामने वाली टीम के विकेट्स भी गिर सकते हैं, तो बैटिंग आ सकती है। बाकी बैटिंग सेक्शन से उस्मान खान, सैयद मकसूद, या ऐसे जीजू जनार्दन और ऐसे मोहम्मद हफीज़ कलीम को लिए, जिनका सिलेक्शन काफ़ी कम है, तो आप इनकी जगह पर किसी और प्लेयर को लेना चाहो तो ले सकते हो, या से आप लोग इनके ऊपर भरोसा कर सकते हो। काफ़ी लंबे छक्के मारे थे लास्ट मैच मैंने देखा हुआ है, काफ़ी ज़बरदस्त खेल रहे थे, तो आप इनके ऊपर भरोसा कर सकते हो। बाकी ऑलराउंडर सेक्शन में ऐसे एल मांजरेकर और उमर फारूक हमारी टीम के अंदर रहेंगे। बाकी ऑप्शन सारे ठीक ठाक है। ऐसे सहान अकरम को ट्राई करना चाहो तो कर सकते हो, तो ओपनिंग किया था लास्ट मैच के अंदर, तो यहाँ से आप लोग हफीज़ कलीम की जगह पर सहान अकरम को भी ले सकते हो, ये चेंजेस कर सकते हो। बॉलिंग सेक्शन से ऐसे मोहम्मद हफीज़ुर रहमान, यहाँ से मुदस्सर अली के साथ मैंने ऐसे वसीम अकरम और यहाँ से मोहम्मद अजहर को लिया है। आप चाहे तो यहाँ से वसीम अकरम की जगह पर या तो आप अब्दुल मलिक या फिर अयान खान को मौका दे सकते हो। बाकी ऑप्शन सारे ठीक ठाक है। यहाँ से आप लोग इनको सनी आजम को भी ले सकते हो। लास्ट मैच के अंदर दो विकेट निकाली थी, लेकिन अभी के लिए टीम कुछ इस तरह से रहेगी कि कैप्टन हमारे रहेंगे यहाँ से जीजू जनार्दन कैप्टन रहेंगे और वाइस कैप्टन यहाँ से मोहम्मद हफीजुर रहमान रहने वाले हैं। देखो सेफ पिक की बात करो तो उस्मान खान को ज़्यादातर पब्लिक कैप्टन वाइस कैप्टन करके आ रही है, तो आप चाहो तो इनको भी कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो। लेकिन अभी के लिए टीम कुछ इस तरह से रहेगी। लेकिन याद रहे डेमो टीम है, फाइनल टीम आपको मिलेगी टेलीग्राम में फाइनल लाइनअप के बाद, तो टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल मत भूलेगा। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक अटैच किया हुआ है, इनकेस अगर लिंक वर्क ना करे तो टेलीग्राम में जाकर आप सर्च भी कर सकते हो FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आप सर्च कर सकते हो at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। सिंपली आपको इसे ज्वाइन कर लेना है क्योंकि फाइनल अपडेट और टीम वगैरह आपको वहीं पर मिल जाएगी। तो वीडियो अगर अच्छा लगता है तो वीडियो को आपको लाइक और शेयर कर लेना है, साथ ही में यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि आगे आने वाले और अच्छे मैचेस के वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिलने वाले हैं। तो मिलते हैं हम लोग अगली वीडियो में एक नई सरप्राइज वीडियो के साथ। तब तक आप पूरा वीडियो देखते रहो, अच्छा एनालिसिस करते रहो, अच्छी टीम बनाते रहो, अच्छे विनिंग करते रहो। तब तक के लिए बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।